एक समय की बात है। एक छोटे से गाँव में एक गरीब परिवार रहता था। उनके पास न कोई संपत्ति थी, न ही कोई ऐसा साधन जो उन्हें आराम देता। पर उनके चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहती थी। उनका बच्चा रोज स्कूल जाता था और उसे पढ़ाई में बहुत रुचि थी। एक दिन गरीब परिवार ने बाजार से थोड़ी सी गेहूँ खरीदी। जब वे घर वापस आए तो उन्होंने देखा कि एक बहुत ही गरीब आदमी उनके द्वार पर खड़ा है और रो रहा है। वे उस आदमी के पास गए और पूछा, भगवान करे, तुम्हें क्या हुआ है? वह आदमी बेहोश होते हुए बोला, मुझे भूख लगी हुई है और मैं दिन भर कुछ नहीं खाया हूँ। कृपया मुझे कुछ खाने को दो। उस परिवार ने उसे अपनी आँखों से तरस देखा और वहाँ कुछ नहीं था जिसे वे उसे खिला सकते थे। लेकिन उन्होंने अपनी अधूरी प्यास मिटाने के लिए उसे अपने पास बुलाया और उसे अपनी थाली में रोटी खिलाई। जैसे ही वह आदमी रोटी खाने लगा, एक अचानक चमत्कार हुआ। रोटी जब वह खा रहा था, उसकी जगह सोने की रोटी आ गई। यह देखकर परिवार के सदस्य अचंभित रह गए और उन्होंने और रोटी खाने के लिए आदमी को कहा। और जब वह अगली रोटी खा रहा था, उसकी जगह चांदी की रोटी आ गई। इस तरह रोटियों खाने के साथ साथ वह आदमी सोने की और चांदी की सभी वस्त्रों और संपत्तियों के मालिक बन गया। उसने गरीब परिवार को धन्यवाद दिया और उन्हें इसके बदले में सभी संपत्तियाँ दी। गरीब परिवार ने अपनी संयमितता और दया की शक्ति से एक गरीब आदमी की जिंदगी बदल दी। इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि दूसरों की मदद करने का महत्व बहुत ही अद्वितीय होता है और हमें अपनी संपत्ति और शक्ति का उपयोग दूसरों की सेवा में करना चाहिए।